नमस्कार सक्षी निश्टेक और आप सवी का स्वाकत है शिर्नेगर की मशूर डल जील में शिकारे पैटकों के आकरशन का केंद्र तो हैं ही साथी 18 किलोमेटर छेतर में फैली या जील यहां रहने वाले लोगों की जीवन रेखा भी है डल जील में आपने तहरते शिकारे दाक और पार्सल कलेक्शन सेवा शुरू होने से इलाके के लोग काफी खोश हैं देखा जाये तो डल जील में तैरते डाग घर की व्यवस्था 200 साल से भी ज्यादा पुरानी है यह व्यवस्था जील छेतर में रहने वाले लोगों की सुविधा के लिए शुरू की गई थी अब जो सेवा शुरू होई है वह है डाक और पार्सल सेवा यह डल जील में स्थित व्यापारियों हाउसपोर्ट मालिकों और डल जील में हाउसपोर्ट में ठैरने वाले पैटकों को ध्यान में रखते वे शुरू की गई है यह सेवा डाक और पार्सल लोगों से एकत्र भ जानाओं जिस्ट पहले मैं आपको बदा दू मेरा नाम है शौकत अमद राथर मैं यहां का इन चार यहूं सब पोस्ट मास्टर फ्लोटिंग पोस्ट आफ्स कल हमारे चीफ पोस्ट मास्टर जनरल साब ने एक सर्विस यहां पर स्टार की हाँ पार्सल बुगिंग मोबाइल कि अंदर जितने भी बिजनस ओल्डर हैं जो भी हां पे हमारे जो पार्सल बेचते हैं चाहे कश्मी राट से रिलेटर जो भी हो तो उनको हमने एक सर्विस देदी कि पिक अप सर्विस के हमा उनको अब पोस्ट आफ्स पे जाने की ज़रूत नहीं हैं मुश्कलात का सामना क जाना पड़ता था तो पानी में इनको लानने में जो दुश्वार्य होती थी उसको नजर में रखते हुए हमने इक स्पेशलन के लिए सर्विस चालोगी है यह फ्लोटिंग हाउस बोट का अगर आप हिस्ट्री जानने की चाहोगे तो यह इसकी तो अगर हिस्ट्री देख घनी कि C.O.D. भुग करने के लिए जब वो कस्टमर का वो पारिशल भुक कर ते थे उनको यह उनको यहां से ले जाना पढ़ता है ड्यका दॉसके बदेख चांर ना पड़ता है और जिंग करने के लिए उनका उसपें से बहुत सारा टाव वेस्ट होता है और शुरी बात ह अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके